देखिए, आपके एम आई रेडमी के फ़ोन में जीपीएस से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए।
देखिए, जीपीएस यानी लोकेशन की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप क्या कीजिए, सिंपली यहाँ पर लोकेशन का ऑप्शन है, लोकेशन यानी जीपीएस। पहले के फ़ोन में जीपीएस लिखा होता था, बट अभी जो न्यू फ़ोन आ रहे हैं या न्यू अपडेट आया है उसमें यहाँ पर लोकेशन लिखा हुआ है। तो आपको इसे इनेबल करना है, ठीक है। इनेबल करने के बाद आपको पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ से फ़ोन को रीबूट कर लेना है। रीबूट के बाद वापस से जब आपका फ़ोन ऑन होगा तो उसके बाद आप वापस से इसे डिसेबल कीजिए और वापस से इनेबल कीजिए, और इसके बाद आपकी जीपीएस यानी लोकेशन की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बट अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में और सर्च में यहाँ पर लिखना है जीपीएस, ठीक है। तो यहाँ पर लोकेशन लिख कर आ जाएगा, इसे ओपन कर लेना है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर आप देख पाएंगे ऐप परमिशन। अब मान लीजिए आपको परमिशन से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, अगर आप मैप यूज़ कर रहे हैं, मैप में लोकेशन काम नहीं कर रही है, तो आप एक बार इसे डिनाई कीजिए, डिनाई, और वापस से इसे अलाउ कर दीजिए, ठीक है, और बैक आ जाइए। इसी तरीके से कोई और ऐप में लोकेशन की प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि व्हाट्सएप में, तो इसे आप डिनाई कीजिए, अलाउ कर दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर आपको नीचे आना है और देखना है गूगल लोकेशन एक्यूरेसी। तो अगर ये इस तरीके से ऑफ है तो आप इसे ऑन कर दें और बैक आ जाएं। इसके बाद आपकी जो भी प्रॉब्लम है जीपीएस से रिलेटेड, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। कुछ पूछना है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।